हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहेंगे कि हर खबर में जो है संविदा कर्मचारियों के 60 विभागों का जो कैडर है, उन संविदा कर्मचारियों के विभागों का नाम लेना संभव नहीं है, क्योंकि उससे खबर थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। इसलिए हम आपको हर खबर में जो है संविदा कर्मचारियों के विभागों का नाम नहीं लेंगे। आप लोगों को हम सीधे तौर पर बताते हैं, जैसे ही संविदा कर्मचारी कहे तो आप लोग समझ जाइए कि छह लाख संविदा कर्मचारियों को लेकर बिहार सरकार ने खुद कुछ ऐलान किया था, जिसको लेकर के उस समय से आप लोगों के लिए कमेटी का गठन हुआ है और बहुत तेजी से अपने स्तर पर जो है काम सामान्य प्रशासन विभाग के निगरानी में चल रही है। आपको बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग के अध्यक्षता में जो है वरीय पदाधिकारियों का एक कमेटी का गठन इसीलिए किया गया है क्योंकि बिहार सरकार इलेक्शन को लेकर के बिजी है और उस कमेटी को इतना पावर दिया गया है कि आप लोगों के हितों में जो कुछ भी ऐलान होगा उस पर उनको उतना पावर है कि उस चीज़ में सहमति वो दायर कर सके। मतलब मुख्यमंत्री महोदय आएंगे तो सिर्फ साइन करेंगे, बाकी जो अपने तरफ से अनुशंसा कर रहे हैं उतना उनको पावर दिया गया है उस कमेटी के, जिसमें उस कमेटी में आप ये नहीं समझिए कि आ, कोई छोटा मोटा कमेटी है, वो कमेटी उच्च लेवल के अधिकारियों के सहानुभूति से बना है। हम आपको बता दें कि सामान्य सरकार के कहने के कहने के बावजूद जो है सामान्य प्रशासन विभाग के आ, को आदेश आया था, बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जो श्री नीतीश कुमार है उनकी अध्यक्षता में सामान्य प्रशासन विभाग ने कमेटी का गठन किया था। आपको बता दें कि प्रधान सचिव डॉक्टर बी राजेंद्र ने सभी विभागों के सेक्रेटरी, डीजीपी, डिविजनल कमिश्नर और जिला पदाधिकारियों को खत लिख करके बुलाया था और तमाम जो विभागों के संविदा कर्मचारियों के एसीएस हैं उनसे बैठक करने के बाद इस कमेटी का गठन हुआ है, जिसमें वरीय पदाधिकारी शामिल है जो संविदा कर्मचारियों को लेकर कुछ भी मतलब अपने तरफ से वो उसमें ऐड कर सकते हैं। तो मुख्यमंत्री महोदय ये नहीं कहेंगे कि क्यों इसमें ऐड हुआ, क्योंकि मुख्यमंत्री महोदय उतना उनको पावर दे करके गए हुए हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि अभी इलेक्शन के दौर में वो अभी बिजी रहेंगे। तो इसी को इसी के लिए बनाया गया है ताकि इलेक्शन से पहले सभी तमाम संविदा कर्मचारियों के हितों में एक बहुत बड़ा फैसला हो जाए। और आपको बता दें कि सरकार ने छह लाख संविदा कर्मचारियों को चयनित किया है, जिसमें साठ विभागों का कैडर बना हुआ है, जिसके बारे जिस विभाग के बारे में हमने आपको बताया भी था। और उसमें से दो लाख जो है आउटसोर्स कर्मचारी हैं और चार लाख संविदा कर्मचारी हैं। मतलब इतने कर्मचारियों को जो है नियमित कर मानदेय जो है, जो वेतन वृद्धि जो है 100% होगी, इसको लेकर के जो है सरकार ने अपनी तरफ से जो है उसमें उल्लेख किया है। और एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जितने भी संविदा कर्मचारी हैं उन सभी को सरकारी कर्मचारियों जैसी फैसिलिटी मिलेगी, इसको लेकर के भी मुख्यमंत्री महोदय ने हामी भर दी है। और आपको बता दें कि ये सुप्रीम कोर्ट के आदेश हैं, सुप्रीम कोर्ट के आदेश हैं कि आप समान काम के लिए समान वेतन के हकदार जो हैं उनका वेतन आप नहीं काट सकते हैं। और आपको बता दें कि जितने भी संविदा कर्मचारी थे वो जब आप लोग ज्वाइन किए होंगे तो आप लोगों का महज उम्र होगा 20 होगा, 25 होगा, इतना होगा। लेकिन अब आप लोग 15 से 20 साल काम कर चुके हैं तो आप लोगों का एक एज जो है बुढ़ापा की ओर चली गई होगी आप लोगों की एज। तो इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने अनुशंसा किया और तमाम राज्यों को जो है जानकारी दी और मतलब पत्र जारी किया कि ये जो संविदा कर्मचारी हैं हर साल इनको जो है मतलब अनुबंध को लेकर के चिंता रहता है कि इस बार मेरा रिन्यूअल होगा कि नहीं होगा। इसी को खात्मा करने के लिए आप बुढ़ारी के समय में आप अपने परिवार को लेकर के थोड़ा सा चिंतित रहते हैं कि इस बार मेरा रिन्यूअल होगा कि नहीं होगा। तो इसी के लिए जो है सरकार इस चीज़ को लाई है कि मतलब सभी को सेवा को जो है सरकारी विभागों में समायोजन करे, जो लगातार काम कर रहे हैं सरकारी विभागों में। तो वैसे कर्मचारियों को लेकर के सरकार ने इस बात को हामी भर दी है और लगातार सरकार इस पर काम भी कर रही है। अब बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग ने संविदा कर्मचारियों को लेकर के एक उल्लेख किया है। संख्या तेरह विभिन्न विभागों में संविदा पर नियोजित कर्मियों को सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प ज्ञापांक के आधार पर द्वारा किया गया है। समिति ने प्रत्येक योजना विभाग के तहत कार्यरत प्रत्येक श्रेणी के संविदा कर्मियों के संबंध में अनुशंसाएं दी है, जिनमें वास्तव में समिति द्वारा दी गई विधिगत अनुशंसाओं में कौन-कौन सी अनुशंसाएं विभिन्न कर्मियों के संबंध में लागू होगी उसका उल्लेख है। समिति के अनुशंसाओं का क्रियान्वयन अनुमोदन के लिए सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा ज्ञापांक बारह हजार पाँच सौ तैंतीस द्वारा संकल्प जारी किया गया है। इसके अनुसार समिति अनुशंसाओं को लागू करने का संकल्प लिया गया है। उक्त उच्च स्तरीय समिति की बैठक और <clears throat> जो है तमाम विभागों को लेकर के हुआ है। हम आपको विभागों का भी नाम बता देते हैं जो इसमें मेंशन किया हुआ है। मतलब वो एक मोटा मोटी विभागों का नाम लेकर के चलें, क्योंकि वो साठ विभागों के कैडर को उतना आसान नहीं होता है ऐड करना। बता दें कि जिसमें स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी हैं, मनरेगा विभाग के कर्मचारी संविदा कर्मचारी हैं, साथ ही बिहार के कृषि विभाग के संविदा कर्मचारी हैं, एनएचएम संविदा कर्मचारी भी इसमें शामिल हैं। अब आपको बता दें कि पंचायती विभाग के संविदा कर्मचारी भी हैं और तमाम जो संविदा कर्मचारियों का नाम हमने कल भी जिक्र किया था वो सभी संविदा कर्मचारियों को लेकर के उल्लेख किया गया है। और आपको बता दें कि उल्लेख अभी क्या किया गया है इस बात को प्राइवेट रखा गया है, क्योंकि जब तक मुख्यमंत्री महोदय उस पर संशोधन नहीं करेंगे, उसको देखेंगे नहीं, तब तक इस बात को जो है पब्लिकली पब्लिश करना थोड़ा सा सामान्य प्रशासन विभाग को ठीक नहीं लगा। इसलिए मुख्यमंत्री महोदय कुछ दिनों में वापस लौटने वाले हैं, उसके बाद कैबिनेट भी होगी। तो आप लोग खबर में बने रहे, पल पल की अपडेट खबर आप लोगों को देते रहेंगे। फिर मिलते हैं एक नई खबर, तब तक के लिए देखते रहिए WORLD REPORT।